नमस्कार फिर जय हिंद सभी स्टूडेंट्स को। और आज हम लोग M2R5 यानी कि इंटरनेट वेब डिजाइनिंग की जुलाई सेशन के लिए फर्स्ट क्लास शुरू कर रहे हैं। क्लासेस कैसे होंगी, किस तरीके से आपको पढ़ना होगा, क्लासेस का क्या-क्या स्टेप्स होंगे, नोट्स कैसे यूटिलाइज होंगे, वो सारी चीजें मैं आज आपको बताऊंगा। और आज ही से हम लोग M2R5 भी कंटिन्यू करने वाले हैं। इसके साथ साथ मैंने आप लोगों के लिए एक फिक्स्ड टाइम टेबल सेट कर दिया है और इसका नोटिफिकेशन ये है कि अब नेक्स्ट वीक से आप लोगों के एक फिक्स टाइम पर फिक्स क्लास हुआ करेगी, ताकि कंफ्यूजन ना हो। आप लोगों की M1 वाली जो क्लास है वो एवरी मंडे को हुआ करेगी। एवरी मंडे का मतलब है हर मंडे को आप लोगों का पौने ग्यारह बजे M1 की क्लासेस रहेंगी। जो भी बच्चों ने M1 कोर्स लिया है उनके पास ऑटोमेटिकली अनाउंसमेंट सेक्शन पे उनके कोर्स के अंदर जो अनाउंसमेंट सेक्शन है उस पर लिंक आ जाया करेगा। सिमिलरली जो M2 के स्टूडेंट्स हैं उनकी क्लास वेंसडे को होगी और जो लोग पाइथन के स्टूडेंट्स हैं उनकी हर फ्राइडे को क्लास हुआ करेगी, जिसमें हम लोग doubt sessions, pre recorded classes, practical, OMR सभी पे डिस्कशन करेंगे थॉरली। इन क्लासेस में आप लोगों को करने का एक बेनिफिट ये मिलेगा कि जो आपको प्री रिकॉर्डेड क्लासेस हैं उनके डाउट भी आप लोग इस क्लासेस में पूछ पाएंगे। अगर आप प्रैक्टिकल कर रहे हैं उनमें कोई डाउट है तो वो भी स्क्रीन आप लोग शेयर कर पाएंगे। दूसरी चीज, जो आईओटी की क्लास बची है, आईओटी की क्लास में प्रैक्टिकल पोर्शन नहीं के बराबर होता है, इसीलिए उस पर हम लोग सीधा थियरी पोर्शन पे बात करेंगे। तो वो लास्ट में जब इनमें से कोई एक पेपर खत्म हो जाएगा तब उस क्लास को कंटिन्यू करेंगे, उसमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। आईओटी सिंपल है, 15 से 20 दिन का कोर्स होता है, आराम से आप क्वालिफाई कर लेंगे। दूसरी चीज, आप में से जो भी नए कैंडिडेट्स हैं जिन लोगों को नोटिफिकेशन नहीं मिलते, तो आप लोग मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब रखा करिए, बिकॉज मेरे पास बहुत सारे बच्चों के ऐसे लगातार फोन्स आते हैं जो हम लोग ऑलरेडी वीडियोस में नोटिफिकेशन डाल देते हैं। तो अगर आपका नोटिफिकेशन मिस होता है तो आप लोगों के लिए दिक्कत हो जाती है। तो चैनल सब्सक्राइब रखने से बेनिफिट ये रहता है कि आपका कोई चीज मिस नहीं होती। और अगर आप लोगों को कोई भी कोर्सेज या कोई भी चीज की इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप प्ले स्टोर से एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लीजिए। आप लोग गूगल प्ले स्टोर पे जाइए और वहां पर आप लोगों को ICE ACADEMY बाय मिनेश इस नाम से ये एप्लीकेशन मिल जाएगा और इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिए। इसके स्टोर सेक्शन पर आप लोगों को सारे कोर्सेज दिखाई देंगे। आप जो भी कोर्स चाहते हैं उस कोर्स के ऊपर क्लिक कर दीजिए। जैसे कि फॉर एग्जांपल आज हम लोग M2 की क्लास ढूंढ रहे हैं या M2 की क्लास पढ़ रहे हैं, तो आप अगर इसमें जाके सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको M2 वाली सारी क्लासेस, M1, सारे o levels की सभी क्लासेस इसमें दिखाई देंगी। बस आपको वो पर्टिकुलर देखिए ये रहे, इसमें हमने कॉम्बो बैच भी बना रखा है जिसमें ये सारी क्लासेस एक साथ है।
आप लोगों को इनमें से जो भी क्लास पढ़नी है वो क्लास चूज कर लीजिए। इन क्लासेस में कूपन्स भी अवेलेबल रहते हैं ताकि आपको डिस्काउंट मिल सके। जब आपके सामने क्लासेस बाई हो जाती हैं, अब आप लोगों को करना क्या है, अपने मोबाइल एप्लीकेशन पर इन क्लासेस के कंटेंट पे चले जाना है। हमने अपनी क्लासेस को दो पार्ट में डिवाइड कर रखा है। एक है हम लोगों का जो कि पूरा कोर्स है और एक वो है जिसमें आपको प्रैक्टिकल सिखाया जाएगा, क्योंकि अब nielit ने आपका नया पैटर्न चेंज कर दिया है जिसमें 100 नंबर का एमसीक्यू होगा और साथ ही साथ 100 नंबर के प्रैक्टिकल्स होंगे। तो आपको प्रैक्टिकल का मतलब अब आपको कंप्यूटर की सख्त जरूरत पड़ेगी। आपको ये पढ़ना कैसे है उसके लिए M2R5 खोल लिए। जैसे आज M2 की क्लास है, अगर आपको ये क्लासेस वीडियोस या ये सारे वीडियोस आपको अपने लैपटॉप पे देखने हैं तो उसका प्रोसेस नीचे दिया गया है। जब आप ये क्लासेस खोलेंगे तो आपको यहाँ पर डे वन से सारी पहले की जितनी भी प्री रिकॉर्डेड क्लासेस हैं वो सब आपको एक के बाद एक के बाद दिखेगी। आपको जितनी क्लास मैं बताऊं वो क्लास आप लोग देख के रखेंगे, क्योंकि आपको कम से कम पांच से छह दिन का आराम से टाइम मिलता है अगले क्लास में। जैसे आज जो आप लोग क्लास पढ़ेंगे, आज मैं एक इंट्रो क्लास दूंगा। इस क्लास को पढ़ने के बाद आप लोग अपने घर पे रेगुलर एक या दो video एटलीस्ट कोशिश करिएगा। अगर आप चारों पेपर देने जा रहे हैं तो दो वीडियोस कम से कम देखिए। तो अगर आप लोग सिंगल पेपर देने जा रहे हैं तो एक या दो video से काम चल जाएगा। चारों के लिए एटलीस्ट आपको दो वीडियोस देखने पड़ेंगे, तभी बहुत ही तेजी से कवर होगा। video में टाइम नहीं लगता, हर video लगभग पंद्रह से बीस मिनट, कभी कभार तीस मिनट का रहता है। आप यहाँ से शुरुआत करिएगा। ये एक सिंपल सा video है जिसमें एडिटर के बारे में बताया गया है और यहाँ से आप लोगों का HTML चालू हो जाता है। आप लोगों को नेक्स्ट क्लास तक HTML का video नंबर एट तक सभी को कवर करके रखना है। बहुत छोटे-छोटे वीडियोस हैं, आज मैं आपको ये सारी चीजें डिस्कस करके आपको ऑलरेडी बता दूंगा, तो आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी, आप आराम से इसे कवर कर पाएंगे। क्लियर? तो नेक्स्ट क्लास के लिए आप video नंबर एट तक रिवाइज करके रखेंगे। आप लोगों को जिस पीडीएफ से पढ़ाया जाता है वो पीडीएफ भी इसमें ऑलरेडी हिंदी और इंग्लिश फॉर्मेट में रहती है, तो आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। आप इन पीडीएफ को पढ़ने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे आप लोग मान लीजिए कि कंप्यूटर पे बना रहे हैं, अब video को पॉज करके बनाने में दिक्कत होती है तो आप पीडीएफ को खोल लीजिए और इनके कमांड्स के आधार पर आप पढ़ाना या पढ़ना शुरू कर सकते हैं। साथ ही साथ जो भी आप पढ़ेंगे उनके हम लोग प्रैक्टिस भी आपको कराएंगे और वो प्रैक्टिस भी आप लोगों को यहाँ पर अलग से प्रैक्टिस सेट के नाम से एक फोल्डर मिल गया है और इस पे हम लोगों ने प्रैक्टिस सेट्स एमसीक्यूज अपडेट करना रेगुलर शुरू कर दिया है। काफी सारे एमसीक्यूज अपडेट हो गए हैं। आप लोगों को जब कोर्सेज 50-60% होने लगेगा तब ये एमसीक्यूज आप लोग सॉल्व करना शुरू करिएगा। मैं भी आपके साथ सॉल्व कराऊंगा ताकि आप लोगों को इसका बेनिफिट मिल सके। इसी तरीके के एमसीक्यूज आप लोगों को एग्जाम्स में मिलने वाले हैं। साथ ही साथ हम लोगों ने इसी में पिछले पेपर्स भी सॉल्व आउट करके रखे हैं, आप लोगों को वो भी मिल जाएंगे ताकि आप लोगों को लास्ट पेपर से हेल्प मिल जाए। लेकिन अब इस बार पिछले पेपर्स आप लोगों को उतने हेल्पफुल इसलिए नहीं रहेंगे क्योंकि अब पैटर्न चेंज हो गया है। तो पैटर्न चेंज होने के कारण हम लोग जो पहले पैटर्न दे देते थे कि थ्योरी क्वेश्चंस दे देते थे, आप अगर देखते होंगे पिछले पेपर्स अगर आप लोगों ने दिए भी हैं, जैसे ये जैन का पेपर है, तो आप लोगों ने देखा होगा कि इसमें आप लोगों के 40 नंबर्स के एमसीक्यूज रहते थे, बाकी जो रहते थे वो आप लोगों के सब्जेक्टिव रहते थे 60 नंबर्स का। तो अब वो भी चेंज हो गया है। दूसरी चीज, nielit ने अपने पैटर्न को रिवोक कर दिया है। कहने का मतलब है पहले ये रहता था कि जब आप लोगों का, ये देखिए इन्होंने दिया है रिवोकेशन ऑफ एग्जिस्टिंग पैटर्न, इसका एक सिंपल सा मतलब है कि जो पहले ओमार पास होने के बाद ही आप लोगों को सेकंड पार्ट चेक होता था। पहले क्या होता था, जो अभी तक अभी तक का जो फंडा था कि आप लोगों की ओमार शीट में 40 नंबर्स में कम से कम 20 पास होने चाहिए होते थे। ये ओल्ड पैटर्न की बात कर रहा हूँ। तो जब आप लोगों का ये हो जाता था तभी आपके सब्जेक्टिव वाले क्वेश्चंस चेक होते थे, तभी आप लोगों के ऑब्जेक्टिव अगर आप क्वालिफाई कर गए हैं तभी आपका सब्जेक्टिव चेक होगा। पहले ये पैटर्न में ऐसा होता था। अब इस बार से nielit ने ये चेंज कर दिया है, अब ये पुराने तरीके से कर दिया है कि अगर आप लोगों के 100 नंबर्स में से मान लीजिए कोई फेल भी हो जाता है, कोई भी कैंडिडेट अगर फेल भी हो जाता है, मान लीजिए उसके बीस ही नंबर हैं, तो भी उसके सेकंड शिफ्ट जो प्रैक्टिकल है 100 नंबर का वो होगा, ठीक। लेकिन इसमें एक बड़ा हस, मतलब कह सकते हो इलॉजिकल बात nielit ने कर दी है कि मान लीजिए कोई कैंडिडेट फेल हो जाता है पहला वाला, और तो वो प्रैक्टिकल देकर भी आएगा, पूरी मेहनत भी कर लेता है, प्रैक्टिकल में 80 नंबर भी आ जाते हैं, तो nielit ने एक नोटिस और निकाल रखा है कि अगर आप प्रैक्टिकल में फेल हैं तो भी आपको फेल डिक्लेयर कर दिया जाएगा। अगर आप देखें तो न्यू पैटर्न का ये वाला नोटिस भी चेक कर लीजिए। तो इन्होंने ये जो इलॉजिकल कर दिया इसका कोई मतलब नहीं है। न्यू पैटर्न के हिसाब से देखिए इसमें साफ-साफ नीचे दिया हुआ है कि बच्चे का थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों में पास होना जरूरी है। ये रहा, जैसा कि मैं आप लोगों को अभी बता रहा था। इसमें दिया गया है कि अगर आप लोग मान लीजिए कि आप प्रैक्टिकल में, थ्योरी वाले पेपर में आप पास या थ्योरी वाले पेपर्स में आप फेल हो जाते हैं, 33 से नीचे आ जाते हैं, लेकिन प्रैक्टिकल में पास हो जाते हैं, तो आप लोग उसके बावजूद फेल कहलाएंगे। तो मतलब ही क्या हुआ आप लोगों की क्राइटेरिया क्वालिफाई करने का? तो अलग-अलग पास होने का कोई सेंस नहीं है जब तक कि आप दोनों में पास नहीं हो जाते। इसीलिए आप लोगों का ये जो नोटिफिकेशन था ये nielit ने दे दिया कि आप पहले वाला स्टेज पास करके सेकंड में शिफ्ट होंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। अब आप लोग अलग-अलग दोनों में पास होंगे तभी आप पास कहलाएंगे। क्लियर हो गया? और दोनों में पास का मतलब ये नहीं कि 33 33 आ गए तो हो गए ना, दोनों में 33 33 तो होने ही चाहिए और दोनों के क्वालिफाइंग 50% होने चाहिए, यानी कि सिर्फ 33 और 33 पे पास नहीं होगा कैंडिडेट। हाँ, ये हो सकता है कि पहले वाले में आपके मान लीजिए 60 आ गए और इस वाले में आप लोगों के 40 आ गए, तो एवरेज 50 हो गया।
तो आई थिंक आप लोगों को ये सारे नोटिफिकेशंस और जो नया पैटर्न है उन सब के बारे में ये जस्टिफाई हो गया होगा, इजीली क्लियर हो गया होगा। इससे कोई किसी को डाउट है तो आप अपने हाथ रेज कर सकते हैं, जो भी मैंने आपको अभी बताया। और फिर हम लोग आज M2 का पैटर्न शुरू करने वाले हैं। किसी को कोई डाउट है? उस्मान का डाउट था, और कोई कोई पूछना चाहेगा अपने हाथ रेज कर सकता है नीचे से, और फिर हम लोग आज नए पैटर्न को लेकर चलते हैं। वैष्णवी का क्वेश्चन है, वैष्णवी बताइए।
सर मुझ- मेरा इससे डाउट नहीं था, इससे प्रैक्टिकल का डाउट था। आपने ये कहा था कि जब एम टू की क्लास हो तब आप अ, पूछना, इससे कोई डाउट नहीं था।
अच्छा, प्रैक्टिकल आपका आउटपुट नहीं निकल रहा था।
जी जी।
ठीक है, मैं उस आउटपुट को कहाँ, क्या है क्वेश्चन क्या है जरा एक बार बता दीजिए, क्योंकि मैं ऐसा कोशिश करूंगा कि बच्चों को भी वो समझ आए। वैष्णवी आपका क्वेश्चन क्या था एक बार बता सकते हैं?
Sir frame set frame set.
अच्छा, आपने काफी आगे का टॉपिक ले लिया है फ्रेम सेट। ठीक है, आप एक हम्म, हम्म,
नहीं, आपने ये कहा था हाँ कि अपने हिसाब से ज्यादातर अ, अपने हिसाब से हम जनवरी में ही आपका ज्वाइन कर लिए थे, इसीलिए मैंने काफी आगे पढ़ चुकी हूँ मैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, आगे तक आप पढ़ चुकी हैं। ठीक है, तो आप एक काम करिए, आप मेरे को जो आपने एच टी एम एल फाइल बना रखी होगी, हम्म, ठीक है, आप मेरे व्हाट्सएप पर उसको H T M L file post कर दीजिए, मैं आपको पर्सनली जो प्रॉब्लम है वो मैं आपको चेक कर दूंगा।
जी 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 सर। सर अभी शेयर कर सकते हैं?
आप मेरे को शेयर कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। एक्चुअली वो फ्रेम सेट की बात मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपके ब्राउजर में वो शायद फ्रेम्स बन नहीं रहे होंगे, चार या तीन जो भी आपने डाले होंगे।
जी। ठीक है सर, हम व्हाट्सएप कर देंगे फिर आपको।
ठीक है, वो कोई इशू नहीं है।
ठीक।
आप इसको अगर एक बार आप अपना उसी फाइल को इंटरनेट एक्सप्लोरर में खोल के देखना, क्रोम में नहीं, इंटरनेट एक्सप्लोरर में अगर आपका फ्रेम्स, क्योंकि क्रोम में फ्रेम सेट काम नहीं करता है, अगर आप इंटरनेट एक्सप्लोरर में इस वाले ब्राउजर में अगर एक बार देखें, अगर आपका खुल जाता है तो ठीक, नहीं खुलता तो आप मेरे को मैसेज कर दीजिएगा, मैं आपको उसे उसी समय आपके व्हाट्सएप पर ही उसको क्लेरिफाई करूंगा।
ठीक सर, ठीक है सर। सर।
ठीक है,
ठीक है सर, एक डाउट और था सर।
बताइए।
आपने पाइथन की क्लास में ये कहा था कि एल्गो और फ्लो चार्ट का अब ज्यादा वो नहीं रहा है, मतलब इम्पोर्टेंस नहीं रहा है, लेकिन वो प्रैक्टिकल में तो जब पेपर मिलेगा तो हम लोगों को उसमें एल्गो और फ्लो चार्ट तो बनाना ही पड़ेगा।
नहीं होगा। देखिए वो प्रैक्टिकल में आपका, क्योंकि प्रैक्टिकल का मतलब है वो आपको ज्यादा से ज्यादा कंसंट्रेट करेंगे प्रोग्राम बनाने के लिए।
नहीं होगा?
एल्गोरिथम का मतलब है वो कॉपी पे ही बनाया जा सकता है।
अच्छा सर।
भाई फ्लो चार्ट और एल्गोरिथम कॉपी वाला कंटेंट है, उसे कंप्यूटर पे बनाने का कोई मतलब ही नहीं है, वो आएगा ही नहीं कि कंप्यूटर पे डिजाइन। पाइथन का बच्चा कंप्यूटर पे कहाँ फ्लो चार्ट बना सकता है, वो तो कॉपी वर्क है ना, तो इसीलिए वो प्रैक्टिकल का पार्ट नहीं हो सकता।
अच्छा।
प्रैक्टिकल पे वो आपको वही काम देंगे जिसे आप कंप्यूटर पे कर सकें।
वो ओके सर.
ठीक है, नेक्स्ट है राज का सवाल।
Thank you sir.
राज बताइए क्या है क्वेश्चन?
Good morning sir.
जी गुड मॉर्निंग।
सर मेरा ये सवाल है जैसे वहाँ पर इंस्टीट्यूट पे प्रैक्टिकल कराया जाएगा
जी।
तो वहाँ पर जैसे प्रैक्टिकल किस पर होगा जैसे नोटपैड पर या नोटपैड प्लस प्लस पर या सबलाइम पर?
देखिए ऑफिशियली जो आप लोगों को, बच्चों ये सभी लोग ध्यान दीजिएगा, आप लोगों को एक टेक्स्ट एडिटर की जरूरत पड़ेगी अपने इस M2 पेपर के लिए। मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगा कि एक बहुत बढ़िया टेक्स्ट एडिटर है, इसका नाम है सबलाइम। इसको आप इंटरनेट से विंडोज वर्जन है तो आप उसे डाउनलोड कर लीजिए। सबलाइम जो होता है बेसिकली आप लोगों का एक एडिटर होता है जिसपे आप वेब पेजेस बनाओगे। क्लियर? आप इसको नोटपैड पे भी बना सकते हो। आप जब जाओगे एग्जाम देने के लिए, एक्चुअली ये बहुत सारे जगह सेंटर्स में सबलाइम पढ़ा ही नहीं होता और ना ही नोटपैड प्लस प्लस पड़ा होता है, तो वहां पर आपको नोटपैड पे बनाने पड़ते हैं। ये मैंने देखा है, बच्चों ने भी आके कंप्लेन की है कि वहां पर सबलाइम नहीं मिलता है हमें, क्योंकि बेसिकली जो वहां पे प्रैक्टिकल सेंटर्स है उनको ये इंस्टॉल करके रखना चाहिए, लेकिन आपको मिलेगा नहीं। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि घर पे आप प्रैक्टिकल करते समय सबलाइम का यूज करिए, लेकिन नोटपैड पे भी दो तीन बार बना के देख लीजिए, डिफरेंस कुछ नहीं होता। बस नोटपैड में आपको लिखना ज्यादा पड़ता है, टाइप ज्यादा करना पड़ता है। सबलाइम में काफी सारे प्री एग्जिस्टिंग कमांड्स होते हैं जो जल्दी जल्दी आप टाइप करके ले सकते हैं, यही है। तो आपके क्वेश्चन पेपर्स में सबलाइम और साथ ही साथ नोटपैड प्लस प्लस के क्वेश्चंस नहीं आते। उनके जो क्वेश्चन आते हैं वो सिर्फ इतना आता है कि चार ऑप्शंस होंगे, उनमें से आपसे बोला जाएगा कि इनमें से कौन सा टेक्स्ट एडिटर है, बस यही इसके ऑप्शंस आएंगे। तो इसीलिए आप लोग प्रैक्टिकल, हाँ एक चीज और आपको बता दें, आप में से जिन बच्चों के पास कंप्यूटर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग अपने उसमें मोबाइल एप्लीकेशन में सबलाइम का ये एडिशन डाउनलोड कर लीजिए। तो अगर आप लोगों को इससे बेनिफिट क्या मिलेगा, आप लोगों को मोबाइल पे नोटपैड अगर प्लस प्लस मिल जाता है, नोटपैड प्लस प्लस या एचटीएमएल एडिटर मिल जाता है, एचटीएमएल एडिटर देख लेते हैं, तो इससे एक बेनिफिट ये मिलेगा कि आप लोगों को जो काम कंप्यूटर पे करना था वो इस पे कर सकते हैं। तो आप लोग एक बार घर पे इसको जरूर करके देखिएगा, जो मैं अभी कोड्स बताने वाला हूँ। तो आप लोगों को ये एचटीएमएल के कोडिंग आपको इस पे टाइप करने को मिल जाएगी और टाइप करने के बाद आप लोग इस पे रन करा के देख सकते हैं। इसी तरीके से अगर आपको पाइथन का चाहिए तो पाइथन का एक एप्लीकेशन आता है एंड्रॉइड के लिए जिसे कहते हैं पाइथ्रॉइड। तो पाइथ्रॉइड अगर आप लोग ये इंस्टॉल कर लेंगे पाइथ्रॉइड थ्री, तो ये आप लोगों के उसमें वो सारे कमांड्स जो आप लोग पाइथन में पढ़ते हैं वो सब कुछ आप अपने कंप्यूटर पे कर पाएंगे या मोबाइल पे सॉरी कर पाएंगे। तो जिनके पास अभी के लिए फिलहाल कंप्यूटर नहीं है तो वो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हमने अपने जो कंटेंट आपको प्रोवाइड किया है उसमें ये सारी चीजें बताई गई हैं, तो आप एक बार वीडियोस देखना शुरू कर देंगे तो आप अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल है हमारा अतुल का। अतुल बताइए, फिर मैं शुरू करूं।
अतुल सिंह, क्या सवाल है आपका? नेक्स्ट है रियलमी का सवाल, रियलमी आर एम। बच्चों जब मैं यहाँ से नाम बोलता हूँ तो आप लोगों के स्क्रीन पर अनम्यूट करने का ऑप्शन खुलता है, आप उसे क्लिक कर दीजिएगा।
सर।
हाँ विपिन बताइए।
सर मैंने सेवेंथ ऑफ अप्रैल को Registration किया था सर, अभी तो नाइलेट से मुझे एप्लीकेशन Registration नंबर नहीं आया।
उसका तरीका ये है, आपका Registration नंबर आ गया होगा। Registration नंबर अगर नहीं भी दिख रहा आपको, वैसे तो मेल आ जाती है, तो आप इसको साइट खोल लीजिए। साइट खोलने के बाद आप लोग एक काम करिए, यहाँ पर आपके दिया रहता है search application. Search Application में ये डीएलसी का है, ये नहीं है, इसके नीचे दिया रहता है सर्टिफिकेट और O Level, ये रहा एप्लीकेशन स्टेटस।
Okay sir.
यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर तो आ ही गया होगा आपके पास, application नंबर तो आप लोगों को मिल गया होगा, तो बस आप यहाँ Application नंबर और डिटेल डाल दीजिए, बस वो आपको खुद ही बता देगा Registration नंबर क्या है आप।
Yes sir. Yes sir.
ठीक है, ठीक है।
ठीक है सर, थैंक यू सर।
नीलम का सवाल क्या है, नीलम जी बताइए। अंकुर, अंकुर का कोई सवाल? ओके, तो मैं यहाँ से अंकुर जी बताइए जल्दी से।
जी सर, गुड मॉर्निंग।
जी गुड मॉर्निंग।
जी सर, मुझे ये जानकारी लेनी है सर, ऐसे मैं गवर्नमेंट जॉब करता हूँ तो मैं डायरेक्ट O Level कर रहा हूँ तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं आएगी क्या?
कोई प्रॉब्लम नहीं है, O Level एक सर्टिफिकेट कोर्स है, डिग्री कोर्स नहीं है, तो कोई भी ऑन वर्किंग के साथ ये कर सकता है, इसके लिए कहीं से भी परमिशन की जरूरत नहीं है, तो आप आराम से करिए इसे।
जी सर। और सर एक।
और जल्दी से खत्म करिए बच्चों अपने डाउट सेशन ताकि कोई दिक्कत ना हो। और चलिए फिर हम लोग अब क्लास शुरू करते हैं, बाद में हम लास्ट में ले लेते हैं। और देखते हैं बच्चों क्या क्या है। सबसे पहले तो आप लोग सबलाइन इंस्टॉल कर लीजिएगा और इसको इस तरीके से खोल लीजिएगा, ठीक है। तो ये हमने सबलाइन टेक्स्ट खोल लिया। बेसिकली सबलाइन एक सॉफ्टवेयर है जो कि एक टेक्स्ट एडिटर मान लीजिए, जिसपे कि आप प्रोग्रामिंग करेंगे, आप इस पे लिखेंगे अपनी प्रोग्राम्स और ये आपको आउटपुट देगा। आपको जो सबसे ज्यादा ध्यान देना है इसमें वो है एचटीएमएल। एचटीएमएल की फाइल यानी एचटीएमएल बनाने पे सबसे ज्यादा ध्यान देना है। आपके M2 पेपर में एचटीएमएल सबसे ज्यादा है, उसके बाद आपको एचटीएमएल के बाद इस पे पढ़ने को मिलेगा सीएसएस। सीएसएस सीखने के बाद ही आप लोग सीख पाएंगे फ्रेमवर्क, और फ्रेमवर्क के बाद ही आप लोग सीखेंगे जावा। इस तरीके से आप लोग ध्यान रखिएगा। जो पिछली बार क्वेश्चन आए थे, यानी कि इस बार जो क्वेश्चन आए थे वो सबसे ज्यादा सीएसएस से पूछे गए थे।
आप HTML पढ़े बिना इनमें से कुछ भी नहीं कर सकते। तो आप अगर HTML सही ढंग से पढ़ लेंगे तो ये सारी चीजें उसी को अपग्रेड करना कहला सकती हैं। तो आप HTML अच्छे से पढ़ लीजिए, CSS फिर उसके बाद बहुत ही कम समय में आपका खत्म हो जाएगा। फ्रेमवर्क भी बहुत ही छोटा है, जावा में थोड़ा सा टाइम ज्यादा लगेगा। तो हम लोगों ने ये सबलाइन इंस्टॉल कर लिया है। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप किस तरीके से शुरुआत करेंगे। तो सबसे पहला जो आप लोगों को क्लास मिलेगी, ये तो खैर O Level का एक इंट्रो है और सारी चीजें। सेकंड क्लास एडिटर के बारे में है। ये एडिटर बेसिकली वही सबलाइंस है। सबलाइन को चलाना बहुत आसान है, इसमें वही सारे आपके नॉर्मल विंडोज के शॉर्टकट यूज होते हैं, कॉपी करना, पेस्ट करना, साथ ही साथ इसमें डुप्लीकेट बनाना, ये सारी चीजें आप लोगों को सिखाई जाएगी। तो इन वीडियोस को सिर्फ सबलाइन चलाने के लिए यूज करना होता है, इनसे क्वेश्चन नहीं जनरेट होते हैं। याद रखिएगा, सबलाइन चलाना कैसे है उनके लिए ये वीडियोस बनाया गया है, इनसे कोई भी क्वेश्चन नहीं आने वाले हैं। लेकिन अगर आप सबलाइन अच्छे से चलाना सीख गए तो आपके लिए और ईजी हो जाएगा। जो आपकी बेसिक क्लासेस हैं वो यहां से शुरू होती हैं, इस वाले वीडियो से। यहां से आपको बताया जाता है कि इंटरनेट क्या है, इसकी हिस्ट्री क्या थी, इंटरनेट में वेब पेजेस क्या होते हैं, होम पेज क्या होता है, हाइपरलिंक क्या होता है, डोमेन क्या होता है, ये सारी छोटी-छोटी जानकारियां मिलती हैं। अब मैं आप लोगों को एक छोटा सा प्रोग्राम बना के दिखाता हूं जिससे आपको ये बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। बहुत ही सिंपल सा है। आपके इस प्रोग्राम का जो सबसे मेन पार्ट है वो है HTML। सेकंड पेपर में शुरुआत ही इससे होनी है। तो HTML है क्या बेसिकली? HTML एक लैंग्वेज है, जैसे आपने पाइथन लैंग्वेज के बारे में सुना है तो वैसे ही HTML भी एक लैंग्वेज है जिसका पूरा नाम है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। बेसिकली इसको हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज कहते हैं। इस लैंग्वेज में आपको वेब पेज बनाने को मिलता है और इन्हीं कई सारे वेब पेजेस जब बन जाते हैं तो हम लोग उनको कहते हैं वेबसाइट। इन वेबसाइट और वेब पेज को चलाने के लिए, जैसे आप लोगों ने अभी लास्ट क्लास अगर किसी ने ज्वाइन की हो पाइथन की, तो मैंने उसमें बताया था आपको उसकी कोडिंग करने के लिए आइडियली शेल चाहिए होता है। इसी तरीके से वेब पेज बनाने के लिए आप वेब पेज का टेक्स्ट एडिटर यूज कर सकते हैं। आप चाहें तो नोटपैड पे बनाएं, आप चाहें तो ये सबलाइन बताया इसमें भी बना सकते हैं, और आप चाहें तो नोटपैड प्लस प्लस में भी बना सकते हैं, और भी बहुत सारे हैं। आप इनमें किसी में भी कोडिंग कर दीजिए और अपना टेक्स्ट टाइप कर लीजिए। तो हम लोग बना के देखेंगे। फिर इनको रन कराना, वेब पेज रन कराने के लिए आप सभी को पता है ब्राउजर होने चाहिए, जो कि मार्क है। आप Internet Explorer, Netscape Navigator, Opera, ये सारे कोई भी ब्राउजर आप लोग यूज कर सकते हैं। HTML जब आप पढ़ लेते हैं तो आपके सिलेबस में थोड़ा सा हिस्सा HTML5 का भी है। 5 कुछ नहीं, उसका एक लेटेस्ट अपग्रेड वर्जन है जो मल्टीमीडिया को सपोर्ट करता है। तो छोटा सा कमांड्स है, वो भी हम लोग देखेंगे। तो चलिए देखते हैं कैसे शुरुआत करेंगे। तो आप कभी भी HTML की प्रोग्रामिंग बनाना शुरू करेंगे तो आपको उसमें पढ़ने पड़ेंगे छोटे-छोटे टैग्स। देखिए क्या है, ये मैंने सबलाइन खोल लिया।
जब सबलाइन ओपन हो गया तो सबसे पहला काम, अब नोटपैड होता तो सब लिखना पड़ता है, इसमें बहुत आसान हो जाता है। देखिए कैसे, आप इसमें जाके सबसे पहला काम करिए, सेव कर दीजिए। और आप लोग जब इसको सेव करेंगे तो आप लोग अपना कोई फोल्डर बना लीजिए। जैसे मैंने ये डी ड्राइव में सेव कर रहा हूँ और डी ड्राइव में मैंने अपने फोल्डर, यहीं से एक फोल्डर बना लेता हूँ ताकि सारी फाइलें मिक्स ना हो। यहाँ पे मैंने फोल्डर बना दिया, फोल्डर का नाम दे दिया M2। अब मैं अपनी सारी फाइलें M2 में रखूंगा और मैंने अपनी इस फाइल का नाम दे दिया क्लास वन। आगे डॉट एच टी एम एल जरूर लिख दीजिए। ये किसी में भी आप सेव करेंगे, भले नोटपैड में या कुछ, क्योंकि अगर आप ऐसे नहीं करेंगे तो वो बाय डिफॉल्ट जो भी एक्सटेंशन है उसमें सेव हो जाएगा। नोटपैड है तो टेक्स्ट बन जाएगी फाइल, तो डॉट एच टी एम एल जरूर लिख दीजिए और ओके कर दीजिए या सेव कर दीजिए, तो आपकी फाइल देखिए एच टी एम एल के फॉर्मेट में सेव हो गई है। क्लियर? यहाँ पर आपको दिख रहा होगा H T M L dot H T M L के रूप में सेव हो गई है। अब मेरे को यहाँ पर अपना कंटेंट टाइप करना है, तो H T M L content type करने के लिए बहुत आसान है। सब लाइन में एक अच्छी फीचर ये है, जो मैं आप वो दो video बताया था उसमें देखेंगे, तो अगर मैं यहाँ एच टी एम एल लिख के जैसे ही टैब बटन दबाऊंगा, देखिए उसने प्री डिफाइंड टेक्स्ट पहले से लिख डाले। तो यहाँ पर बहुत ही आसानी रही हमें, हमें बहुत सारी चीजें नहीं लिखनी पड़ी। यहाँ मैंने सबसे पहले टाइटल, ये पूरा जो बना रहे हैं ये है क्या, तो ये है हमारा आज की डेमो क्लास। तो मैंने यहाँ एक टाइटल दे दिया। उसके बाद अगर आप लोग देखें कि यहाँ से हम लोगों की एच टी एम एल कोडिंग शुरू हो रही है और यहाँ पर एच टी एम एल कोडिंग बंद हो रही है। इसको हम लोग कहते हैं ओपनिंग टैग और इसको हम लोग कहते हैं क्लोजिंग टैग्स। दोनों में अंतर दिख रहा है आपको। आगे इसमें ये जो है ये आपका कमेंट सेक्शन है जो दिखाता है कि हम लोग एक एच टी एम एल डॉक्यूमेंट यूज कर रहे हैं। ये बाय डिफॉल्ट नेम है इसका, याद रखिएगा, ये क्वेश्चन जरूर पूछ लिया जाता है, ऑब्जेक्टिव में यही सब तो आता है। तो डॉट डॉक टाइप यानी कि डॉक्यूमेंट टाइप एच टी एम एल है, ये डिफॉल्ट, अगर ये नहीं भी लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद हमारा हेड है, हेड वाला पोर्शन है। हेड पोर्शन में हम लोग अपनी इस फाइल का टाइटल देते हैं और ये बॉडी पोर्शन है जिसमें हमें कमांड्स पूरे लिखने होते हैं। तो जब आप लोग ये एच टी एम एल वाली पीडीएफ खोलेंगे तो इसमें ये पूरा एक्सप्लेन किया गया है वीडियोस में भी, और आपको आसानी से समझ आ जाएगा कि हमारा हेड टैग क्या है, एच टी एम एल टैग क्या है और बॉडी टैग क्या है। अब जो बॉडी है इसी के अंदर आप लोगों को अपनी कोडिंग लिखनी है। तो यहाँ पर हम लोग अपनी कोडिंग टाइप करते हैं। कोडिंग के लिए आप लोगों को टैग याद करने पड़ेंगे। जैसे पहला टैग हम लोग यहाँ पे लिखने जा रहे हैं जिसका नाम है H1। H1 टैग का मतलब होता है हेडिंग वन, और यहाँ पर हमने कुछ भी मैटर लिख दिया, welcome to O level class, बस इतना लिख दिया। ये हो गया हमारा एक वेब पेज बन गया। ये बॉडी के अंदर जो आपने लिखा है यही है आपका कंटेंट, और हमने कंट्रोल एस से इस फाइल को सेव कर दिया। अब इसको देखें इसका आउटपुट क्या आएगा। इसका आउटपुट के लिए आप लोग इसी पे राइट क्लिक करके ओपन इन ब्राउजर कर दीजिए और आप लोगों को इसका आउटपुट देखने को मिलेगा जो कि ये रहा।
देखिए आप लोगों की यही तो फ़ाइल थी, यहीं पे तो सेव है। और अगर आप देख रहे होंगे जो मैंने टाइटल डाला था वो टाइटल आप लोगों को ऑटोमेटिकली यहाँ पर दिखाई देने लगा होगा। ये रहा, ये रहा टाइटल, और ये कंटेंट मैंने यहाँ लिखा था सो यहाँ आ गया, वेलकम टू O Level. तो ये हमारा एचटीएमएल का वेब पेज बन गया। अब हम लोग इसमें कोडिंग चेंज करते हैं और आप देखेंगे उसका असर नीचे होगा। मैंने यहाँ पर एक टैग और लगा दिया अंडरलाइन का, और यू लिख दिया यहाँ पर, और अंडरलाइन यहाँ से बंद भी कर दिया। और अब मैंने सेव किया। सेव करने के बाद अब मैंने ये फाइल ओपन की और यहाँ से रीलोड या रिफ्रेश कर दिया। आप देखेंगे इसके नीचे अंडरलाइन आ गई। तो जो जो मैं यहाँ पीछे चेंजेस कर रहा हूँ प्रोग्रामिंग में, वो वो हमारे वेब पेज में बदल रहा है। आप लोग इसी में कई सारे टैग्स पढ़ेंगे। जैसे मेरे को चाहिए पीछे का बैकग्राउंड चेंज हो जाए, तो यहाँ पर मैंने लिखा बॉडी। अब होता क्या है, बॉडी तो ऑटोमेटिकली एक टैग है ही पहले से, लेकिन इस बॉडी की प्रॉपर्टीज मेरे को चेंज करनी है। हम चाहते हैं ये जो बॉडी टैग है, इस बॉडी टैग्स के अंदर कुछ नई प्रॉपर्टीज ऐड हो। जैसे हम चाहते हैं कि बॉडी के अंदर यहाँ हमने एक प्रॉपर्टी उसकी लिख दी जिसको कहते हैं बीजी कलर, और बीजी कलर में मैंने यहाँ लिख दिया पिंक। तो हमारा टैग बॉडी है और बॉडी के अंदर ये जो है ये उसकी प्रॉपर्टी है और इसी को कहते हैं एट्रीब्यूट। तो ये बॉडी का एट्रीब्यूट है, बॉडी टैग का एट्रीब्यूट हो गया। अब इसका एट्रीब्यूट यानी बॉडी के अंदर हमने उसका एक नया एट्रीब्यूट बना दिया बीजी कलर। देखिए सबलाइन का यही फायदा है। फायदा ये कि इसमें कलर सब कुछ चेंज होता रहता है, हमें गलतियां समझ आती रहती है कहाँ गड़बड़ी हो रही है। अब मैं अपना आउटपुट दोबारा यहाँ से रीलोड करता हूँ तो आपको पीछे बैकग्राउंड दिखने लगा होगा, पिंक हो चुका है। इस तरीके से आपके एचटीएमएल की शुरुआत हो जाती है। आप लोगों को यहीं पर ये पूरी की पूरी कोडिंग करनी है सारे के सारे। तो जैसे जैसे आप कोडिंग बढ़ाने शुरू करेंगे वैसे वैसे आपको समझ आने लगेगा। तो जितने वीडियोस मैंने बताए आपको आठ तक, वो सारे वीडियोस जैसे जैसे आप फिनिश करें, बहुत ही इजी से टैग्स है, आपको बड़े आराम से समझ आएंगे। जैसे मैं यहाँ पे कुछ कॉपी पेस्ट कर देता हूँ तो थोड़ा जल्दी हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे एक टैग और ले लिया और उस टैग का नाम ले लिया पैराग्राफ टैग। और पैराग्राफ टैग्स में मैं यहाँ पे जैसे ही एंटर करता हूँ तो देखिए यहाँ पे ये पैराग्राफ टेक्स्ट लगा हुआ है और इससे हम लोगों का पैराग्राफ तैयार हो जाएगा। ये रहा हमारा पैराग्राफ। अब पैराग्राफ के लिए हम लोग पी लिखते हैं, क्लियर? और उसका पी का एट्रीब्यूट दे दिया मैंने यहाँ पे अलाइन इक्वल टू लेफ्ट, यहाँ अलाइन इक्वल टू राइट दे दिया।
ठीक, और साथ ही साथ मैंने यहाँ सेंटर दे दिया। तो इस तरीके से हम लोगों ने ये कुछ नए टैग्स और ऐड कर दिए ऐसे। अब प्रोग्राम ऊपर से शुरू होता है, बॉडी पहले सबसे पहले पिंक कलर की हो जाएगी बैकग्राउंड, स्क्रीन पर हेडिंग वन मतलब मोटा मोटा अंडरलाइन करके ये लिखेगा, फिर पैरा पैराग्राफ आएगा, उस पहले पैराग्राफ में ये लिखा होगा, यहाँ से पैरा चेंज हो गया, दूसरा लेफ्ट में लिखेगा, तीसरा राइट में लिखेगा, ये सारी चीजें हो जाएंगी। और अब मैं इसका आउटपुट रीलोड करूंगा तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा, ये देखिए इस तरीके से हमारा ये पूरा का पूरा सेट हो गया। यहाँ सेंटर कर दिया था तो ये सेंटर पे आ गया, ठीक, एक राइट कर दिया था तो ये राइट में चला गया, तो ये हमारा आउटपुट आ गया। इसी में फिर आप लोग फोटो भी लगाएंगे, हाइपरलिंक भी करेंगे, मार्क्यू टैग भी यूज करेंगे, यही सारी चीजें तो आपको पढ़नी है। तो आप लोगों को मैं सभी को सजेस्ट करूंगा कि आप लोग ये जो पीडीएफ उसमें पड़ी हुई है उसको पहले video देखते रहिए और ये सारी पीडीएफ के कंटेंट बड़े आराम से आप क्वालिफाई करते चले जाएंगे। ये रही सारी हेडिंग्स, क्वेश्चन ऐसे ही आएगा कि हेडिंग टैग कितने प्रकार के होते हैं, तो एच सिक्स टाइप के होते हैं, एच वन एच टू। सबसे बड़ा हेडिंग कौन सी होती है, एच वन होती है। सबसे छोटी हेडिंग टैग कौन सा है, एच सिक्स है। देखिए मैं यहीं पे करके दिखा देता हूँ, तो ये आसानी से आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। ये देखिए मैंने तीनों हेडिंग टैग्स लगा दिए और अब मैं इसका आउटपुट दिखाता हूँ छह के छह का, तो आपको दिख रहा होगा, ये रहा। एच वन हेडिंग लिखते हैं तो सबसे बड़ा हो जाता है मैटर, एच टू से छोटा और एच सिक्स से सबसे छोटा कंटेंट टाइप होता है। तो आपको जो भी वेब पेजेस मिलेंगे उसको आपको इसी तरीके से डिजाइन करना होगा। मैंने आप लोगों के लिए बहुत अच्छा बना दिया है कि जब कभी आप लोग प्रैक्टिकल भी करना चाहें तो उसके लिए भी हम लोग इसको लगातार अपग्रेड कर रहे हैं। आप लोग देखेंगे यहाँ प्रैक्टिकल के लिए भी मैंने दे दिया है कि आपका जब प्रैक्टिकल एग्जाम होगा, जैसे पिछली बार प्रैक्टिकल एग्जाम हुआ तो आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन पेपर में आया था आपको ये बनाना है एचटीएमएल में, जिसमें यूजर का नाम, एज और ईमेल आईडी होनी चाहिए और सबमिट बटन होना चाहिए। उसकी ये रही कोडिंग जो अभी आप लोगों ने की है। तो ये हम लोगों ने पूरी स्टाइल शीट में बना रखी है, ये रही। तो इस तरीके की पूरी कोडिंग्स आप लोगों के प्रैक्टिकल में मैंने यहाँ पे प्रोवाइड कर दी है, लेकिन ये अभी नहीं समझ आएगी, पहले एचटीएमएल सीखिए तो, तब तो आपके लिए पूरा का पूरा जितने भी कोडिंग्स हैं, जो भी पेजेस हैं, ये सारी चीजें आपको समझ आने लगेगी, भले वो कितने भी अलग अलग टैग्स। जैसे ये क्वेश्चन आएगा कि आपको ये बनाना है, ये प्रैक्टिकल की बात कर रहा हूँ कि फ्रेम सेट में ये बना के दिखाना है आपको, तीन फ्रेम बनाने हैं, उसमें ये ये चीजें आने। तो सभी को क्लियर हो गया। तो मैंने आप लोगों को आज एक इनिशिएटिव दे दिया है कि आप किस तरीके से शुरुआत करेंगे, क्योंकि जब आप थोड़े टैग्स पढ़ चुके होंगे प्री रिकॉर्डेड video से लगभग आठ तक, तब फिर आपके साथ क्लास में अटेंड करने में मजा आएगी। तो अब मैं ले लेता हूं कुछ और अगले क्वेश्चंस, ताकि जो भी डाउट्स हैं बच्चों के वो क्लियर हो पाए। और नेक्स्ट क्लास का टाइम टेबल मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं, ताकि आप लोगों को इन टाइम टेबल्स में अकॉर्डिंगली जब आपका टाइम टेबल होगा उसी के अकॉर्डिंगली आप लोगों की क्लासेस होंगी। ले लेते हैं कुछ सवाल और। अखिलेश का सवाल है, अखिलेश बताइए क्या सवाल है?